नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय अवैध मानव व्यापार रोधी कार्यक्रम में सर्टिफिकेट कार्ड BLE शून्य तीन दो कानूनी नीतियां तथा अवैध मानव व्यापार के संबंध में संस्थागत प्रतिक्रिया। ब्लॉक एक कानून तथा नीतियां। इकाई दो राष्ट्रीय विधायन तथा न्यायालय के दिशानिर्देश। दो दशमलव एक प्रस्तावना। भारत ने बच्चों के अधिकार तथा पारदेशीय संगठित अपराध के संबंध में संयुक्त राष्ट्र अभिसमयों के साथ साथ बच्चों एवं महिलाओं के अवैध व्यापार के विरुद्ध अन्य अभिसमयों सहित व्यक्तियों के अवैध व्यापार को रोकने, दबाने तथा दंडित करने वाले संयुक्त राष्ट्र न्यायाचार पर हस्ताक्षर किए हुए हैं। इसके परिणामस्वरूप भारत सरकार का यह दायित्व है कि वह अवैध व्यापार के पीड़ितों की मुक्ति, पुनर्वास तथा पुनःएकीकरण के लिए अपनी शक्तियों के तहत हर संभव प्रयास करे। सरकारी पहलें। महिला एवं बाल विकास विभाग DWCD, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग, बाल अधिकार संरक्षण अधिनियम 2005 के लिए आयोग। भारत में अवैध मानव व्यापार से निपटने के लिए संसद के साथ साथ कुछ राज्य विधानमंडलों द्वारा अधिनियमित कानूनों का एक बहुत बड़ा ढांचा है। तथापि यह बहुत ही चौंकाने वाला तथ्य है कि किसी भी संघीय विधायन ने अवैध मानव व्यापार को परिभाषित करने का प्रयास नहीं किया है। गोवा बाल अधिनियम एकमात्र ऐसी भारतीय संविधि है जिसमें अवैध व्यापार की कानूनी परिभाषा दी गई है और वह भी बाल विशिष्ट है। इसके अनुसार वैधानिक या अवैधानिक तरीकों से देश की सीमा के अंदर या सीमा पार धमकी, बल प्रयोग अथवा किसी बाध्यकारी उपायों द्वारा अगवा करके, झांसा देकर, धोखा देकर, शक्ति अथवा प्रभावशाली पद का दुरुपयोग कर अथवा धन के लेन देन या लाभ द्वारा व्यक्ति के अभिभावक की स्वीकृति प्राप्त कर किसी आर्थिक लाभ अथवा किसी अन्य उद्देश्य से व्यक्ति की खरीद फरोख्त, उसकी नियुक्ति, उसका परिवहन करना, हस्तांतरण करना, उसे अपने अधीन रखना या हासिल करना बाल अवैध व्यापार है। अक्सर देखा गया है कि स्वाभिमान की कमी वाले तथा अपने ऊपर नियंत्रण न रख पाने वाले लोग अवैध व्यापार के प्रति संवेदनशील होते हैं। शिक्षा, जागरूकता तथा सूचना के निम्न स्तर आदि जोखिम कारक हैं। आर्थिक वंचना तथा संबंधित परिस्थितियां को भी ऐसे कारकों की सूची में डाला जा सकता है जो संवेदनशीलता की ओर जाते हैं। अधिकांश रिपोर्टों में यह पाया गया है कि अवैध व्यापार किए गए लोगों का एक बहुत बड़ा प्रतिशत हिस्सा निम्न आय वर्ग से संबंधित है।
अवैध व्यापार के केंद्र में अधिक लाभजन्य, कम जोखिम वाले, बात मानने वाले, पुनः प्रयोग में लाए जाने वाले और बार बार बेचे जाने वाली वस्तुओं की तरह पीड़ित होते हैं। निर्धनता की समस्या जितनी अधिक होगी, अवैध व्यापार के कुचक्र में फंसने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। दो दशमलव दो उद्देश्य। इस इकाई का अध्ययन करने के पश्चात आप अवैध मानव व्यापार से निपटने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर की गई पहलों के बारे में विवरण देने में सक्षम हो जाएंगे। राष्ट्रीय विधायन के रूप में विधिक दस्तावेजों की व्याख्या करने में सक्षम हो जाएंगे। अवैध मानव व्यापार से लड़ने के लिए न्यायालय के दिशानिर्देशों के माध्यम से विकसित हो जाएंगे और अवैध व्यापार से लड़ने के लिए विभिन्न न्यायालयों के दिशानिर्देशों सहित इन राष्ट्रीय दस्तावेजों का प्रयोग करने में सक्षम हो जाएंगे। दो तीन भारतीय संदर्भ में अवैध मानव व्यापार। यद्यपि किसी कानून विशेष में अवैध मानव व्यापार की परिभाषा नहीं दी गई है, फिर भी अवैध मानव व्यापार संबंधी मुद्दों से निपटने के लिए कानूनों की भरमार है। व्यापारिक यौन शोषण के लिए किए जाने वाले अवैध मानव व्यापार को रोकने के लिए भारत में वर्ष 1956 में स्त्री तथा लड़की अनैतिक व्यापार दमन अधिनियम अधिनियम 1956 का 104 लागू किया गया। स्त्री तथा लड़की अनैतिक व्यापार दमन संशोधन अधिनियम 1986 1986 का 44 की धारा तीन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी से अधिनियम की शब्दावली में परिवर्तन किया गया। आज इसे अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन नौ सौ छप्पन का 104 के नाम से जाना जाता है तथा यह भारत में अवैध मानव व्यापार के संबंध में मुख्य संविधि है। भारत ने पारदेशीय संगठित अपराध अभिसमय को संवर्धित करते हुए अवैध मानव व्यापार, विशेषतः महिलाओं तथा बच्चों के अवैध व्यापार को रोकने, दबाने तथा दंडित करने के लिए संयुक्त राष्ट्र नयाचार पर भी हस्ताक्षर किए हुए हैं। मजदूरों के अवैध व्यापार को रोकने के लिए भी हमारे पास विभिन्न संविधियां हैं। बंधुआ मजदूरी प्रथा उन्मूलन अधिनियम 1976, बाल श्रम प्रतिषेध तथा विनियमन अधिनियम 1976, अंतर्राज्यीय प्रवासी कर्मकार अधिनियम उन्नीस सौ उनासी। इसी प्रकार अंग प्रतिरोपण हेतु अवैध मानव व्यापार को मानव अंग प्रतिरोपण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के कार्यान्वयन द्वारा संबोधित किया जा सकता है।
इसी प्रकार ऐसे कई अन्य कानून हैं जिनका भारत में अवैध मानव व्यापार जैसे खतरे को कम करने या उन्मूलन करने के लिए प्रयोग में लाया जा सकता है, जैसे कि किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000, दांडिक कानून संशोधन अध्यादेश उन्नीस सौ चौरानवे के साथ साथ भारतीय दंड संहिता 1960, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 तथा दंड प्रक्रिया संहिता 1973 आदि जैसे मुख्य अधिनियम। जहां तक सेक्स के लिए अवैध व्यापार का संबंध है, सेक्स उद्योग में मानव शरीर की मांग विशेषतः महिलाओं और बच्चों के शरीर की मांग द्वारा चालित है तथा इसमें अवैध व्यापार करने वालों द्वारा अबाध्य रूप से समान अधिकारों, शिक्षा एवं आर्थिक उत्थान के अवसरों से वंचित ऐसे मनुष्यों की आपूर्ति की जाती है। इसके साथ साथ अनुपयुक्त एवं अपर्याप्त कानून, शोचनीय प्रवर्तन, निष्प्रभावी दंड, अभियोजन की न्यूनतम संभावनाएं, तुलनात्मक रूप से कम जोखिम, भ्रष्टाचार तथा उदासीनता, मुद्दे का अक्सर सदृश रहना, नीतियां कार्यान्वित करने तथा पीड़ितों को पर्याप्त सेवाएं उपलब्ध कराने में सरकार की असफलता आदि जैसे उपरोक्त कारण भी अवैध मानव व्यापार के फैलाव में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। इसके अतिरिक्त कहा जाता है कि संगठित अवैध व्यापार में उपार्जन से लेकर शोषण तक बहुत सारे लोगों की भूमिका रहती है। दो चार राष्ट्रीय विधायनों की अनंतिम सूची। भारत में अवैध मानव व्यापार संबंधी मुद्दे से निपटने के लिए विभिन्न विधायन हैं। नीचे ऐसे विधायनों की अनंतिम सूची दी गई है जो भारत में अवैध मानव व्यापार की समस्या के समाधान के लिए तत्पर हैं। दो दशमलव चार एक भारत का संविधान। भारत के संविधान में अवैध मानव व्यापार स्पष्ट या अंतर्निहित रूप से प्रतिबंधित है। अनुच्छेद चौदह में समानता का प्रावधान है। अनुच्छेद पंद्रह में धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्मस्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध। अनुच्छेद पंद्रह तीन में महिलाओं और बच्चों के विशेष संरक्षण हेतु प्रावधान है। यह कहता है कि इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को महिलाओं और बच्चों के लिए कोई विशेष उपबंध करने से निवारित नहीं करेगी। अनुच्छेद सोलह एक में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता का प्रावधान है। अनुच्छेद तेईस में अवैध मानव व्यापार तथा बलात् श्रम का प्रतिषेध है। अनुच्छेद 24 में बच्चों का कारखानों में या खदानों में या उनकी आयु के लिए अनुपयुक्त जोखिम भरे कार्यों में नियोजन प्रतिषेध है।
अनुच्छेद 38 के अनुसार राज्य को एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था सुनिश्चित करनी चाहिए जिसमें सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय राष्ट्रीय जीवन की सभी संस्थाओं को अनुप्राणित किया जा सके। यह सामान्यतः समान परिणाम के लिए अवसर उपलब्ध कराने के लिए कहता है। अनुच्छेद उनतालीस में प्रावधान है कि राज्य अपनी नीतियों का संचालन इस प्रकार करेगा कि अन्य बातों के साथ साथ पुरुष और महिला को उनकी आयु एवं शक्ति के अनुकूल समान रूप से जीविका के साधन, समान कार्य के लिए समान वेतन सुनिश्चित करेगा। अनुच्छेद उनतालीस च में प्रावधान है कि बच्चों को स्वतंत्र एवं गरिमापूर्ण वातावरण में स्वस्थ विकास के अवसर और सुविधाएँ दी जाएँ और उनके बचपन की शोषण से रक्षा की जाए। अनुच्छेद 42 अमानवीय परिस्थितियों में कार्य के खिलाफ संरक्षण उपलब्ध कराता है। अनुच्छेद 45 में बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है, जिसे अनुच्छेद 21 क में बच्चों के मौलिक अधिकार के रूप में स्थापित किया गया है। अनुच्छेद 146 राज्य को महिलाओं तथा कमजोर वर्गों के शैक्षणिक एवं आर्थिक हितों के संवर्धन का तथा उन्हें सामाजिक अन्याय तथा हर प्रकार के शोषण से संरक्षित रखने का निर्देश देता है। 2 अप्रैल 2002 अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 आईटीपीए को शुरुआत में मानवों के अवैध व्यापार को रोकने तथा उससे लड़ने के लिए एक मुख्य विधायी उपकरण के रूप में महिला एवं लड़कियों का अनैतिक व्यापार दमन अधिनियम 1956 फीट के नाम से अधिनियमित किया गया था। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 एक विशेष विधायन है जो विशिष्ट रूप से अवैध व्यापार से संबंधित है। दिलचस्प बात यह है कि इस अधिनियम में अवैध व्यापार को परिभाषित नहीं किया गया है। गोवा बाल अधिनियम एकमात्र ऐसी भारतीय संविधि है जिसमें अवैध व्यापार की कानूनी परिभाषा दी गई है और वह भी बाल विशिष्ट है। इसके अनुसार वैधानिक या अवैधानिक तरीकों से देश की सीमा के अंदर या सीमा पार धमकी, बल प्रयोग अथवा किसी बाध्यकारी उपायों द्वारा अगवा करके, झांसा देकर, धोखा देकर, शक्ति अथवा प्रभावशाली पद का दुरुपयोग कर अथवा धन के लेन देन या लाभ द्वारा व्यक्ति के अभिभावक की स्वीकृति प्राप्त कर किसी आर्थिक लाभ अथवा किसी अन्य उद्देश्य से व्यक्ति की खरीद फरोख्त, उसकी नियुक्ति, उसका परिवहन करना, हस्तांतरण करना, उसे अपने अधीन रखना या हासिल करना बाल अवैध व्यापार है।
अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 का मुख्य प्रयोजन आजीविका के रूप में वेश्यावृत्ति के लिए महिलाओं एवं लड़कियों के अवैध व्यापार को समाप्त करना है। इस अधिनियम के तहत आने वाले अपराध निम्नानुसार हैं। वेश्यालय चलाना या किसी परिसर को वेश्यालय के रूप में प्रयोग की अनुमति देना, धारा तीन। वेश्यावृत्ति से होने वाली आय पर जीवनयापन करना, धारा तीन। वेश्यावृत्ति के लिए व्यक्तियों को उपलब्ध कराना, उकसाना आदि, धारा पाँच। किसी व्यक्ति को ऐसे परिसर में नज़रबंद करना जहां वेश्यावृत्ति की जाती हो, धारा छः। सार्वजनिक स्थल पर या उसके नज़दीक वेश्यावृत्ति करना, धारा सात। वेश्यावृत्ति के उद्देश्य से किसी को बहकाना या तैयार करना, धारा आठ। अभिरक्षा में किसी व्यक्ति के साथ दुर्व्यवहार करना, धारा नौ। यह महसूस किया गया कि अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 अपने उद्देश्य में सफल नहीं हुआ। विभिन्न राज्य सरकारों तथा स्वैच्छिक संगठनों द्वारा प्रतिवेदन दिए गए कि अधिनियम के कुछ एक अनुच्छेदों जैसे कि अनुच्छेद 8 एवं 20 जो इस अधिनियम के तहत किए जाने वाले किसी भी प्रवर्तन के लिए सामान्यतः प्रयोग में लाए जाते हैं, के कारण अधिनियम के कार्यान्वयन में बाधा आ रही है। यह प्रावधान अवैध व्यापार के पीड़ित व्यक्ति के अभियोजन के लिए हैं और इनके परिणामस्वरूप पीड़ित व्यक्ति और अधिक कष्ट में आ जाता है। विधायी परिवर्तनों के बावजूद भी आईटीपीए अवैध व्यापार से लड़ने में निष्प्रभावी रहा है। आठ खामियों को दूर करने के उद्देश्य से दिनांक 22 मई 2006 को लोकसभा में एक संशोधन विधेयक लाया गया था। लेकिन दिनांक 23 फरवरी 2009 को केंद्रीय मंत्रिमंडल मौलिक विधेयक में शासकीय संशोधन अनुमोदित करने में विफल रहा, जो लोकसभा भंग होने के साथ व्यपगत हो जाएगा। कृपया निम्नलिखित बोध प्रश्न का उत्तर दें। 2 अप्रैल 2003 भारतीय दंड संहिता 1860। अवैध मानव व्यापार एक बहुआयामी मुद्दा है। जब कभी किसी मनुष्य का अवैध व्यापार किया जाता है तो उसके परिणामस्वरूप उस व्यक्ति के विभिन्न बहुमूल्य मानव अधिकारों का उल्लंघन होता है। भारतीय दंड संहिता में विविध प्रावधान हैं जो अवैध व्यापार किए गए व्यक्ति के विभिन्न उल्लंघित अधिकारों जो परिणामतः विभिन्न दांडिक अपराध बन जाते हैं, से संबंधित हैं। नीचे एक तालिका दी गई है, जिसमें अवैध मानव व्यापार के संबंध में भारतीय दंड संहिता के तहत संगत प्रावधानों के सामने विभिन्न अपराधों को दर्शाया गया है।
धारा दो सौ तिरानवे तरुण व्यक्ति को अश्लील वस्तुओं का विक्रय आदि। धारा दो सौ चौरानवे अश्लील कार्य और गाने। धारा 317 शिशु के पिता या माता या उसकी देखरेख करने वाले व्यक्ति द्वारा 12 वर्ष से कम आयु के शिशु का आरक्षित डाल दिया जाना और परित्याग। धारा 341 सदोष अवरोध के लिए दंड। धारा 342 सदोष परिरोध के लिए दंड। धारा तीन सौ चौवन स्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से उस पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग। धारा तीन सौ तिरसठ व्यपहरण के लिए दंड। धारा तीन सौ तिरसठ का भीख मांगने के प्रयोजनों के लिए अप्राप्त वय का व्यपहरण या विकलांगीकरण। धारा तीन सौ पैंसठ किसी व्यक्ति का गुप्त रीति से और सदोष परिरोध करने के आशय से व्यपहरण या अपहरण। धारा तीन सौ छियासठ विवाह आदि के करने को विवश करने के लिए किसी स्त्री को व्यपहृत करना, अपहृत करना या उत्प्रेरित करना। धारा तीन सौ छियासठ का अप्राप्त वय लड़की का उपापन तीन सौ छियासठ का। यहाँ लड़की आयु 18 वर्ष से कम। धारा तीन सौ छियासठ ख जम्मू एवं कश्मीर सहित विदेश से लड़की का आयात करना, यहाँ लड़की की आयु 21 वर्ष से कम। धारा 370 दास के रूप में किसी व्यक्ति को खरीदना या व्ययन करना। धारा 371 दासों का अभ्यासिक व्यवहार करना। धारा तीन सौ बहत्तर वेश्यावृत्ति आदि के प्रयोजन के लिए अप्राप्त वय को बेचना। धारा तीन सौ तिहत्तर वेश्यावृत्ति आदि के प्रयोजन के लिए अप्राप्त वय को खरीदना। धारा तीन सौ पचहत्तर बलात्कार। धारा चार सौ अट्ठानवे विवाहिता स्त्री को आपराधिक आशय से फुसलाकर ले जाना या निरुद्ध रखना। धारा पाँच सौ नौ। शब्द अंगविशेष या कार्य जो किसी स्त्री की लज्जा का अनादर करने के लिए आश्रित है। धारा पाँच सौ ग्यारह। आजीवन कारावास या अन्य कारावास से दंडनीय अपराधों को करने के प्रयत्न करने के लिए दंड। 2 अप्रैल 2004 दंड प्रक्रिया संहिता 1973। इस संदर्भ में प्रासंगिक धारा इक्यावन, दो, तिरपन, दो अट्ठानवे, एक सौ साठ, तीन सौ सत्ताईस, दो तथा तीन सौ सत्तावन। दो अप्रैल 2005 भारतीय साक्ष्य अधिनियम एक हजार आठ सौ बहत्तर। इस संदर्भ में धारा 114 क तथा एक सौ इक्यावन प्रासंगिक हैं।
दो दशमलव चार छह किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000 इस अधिनियम के केंद्र में बच्चों की विकासात्मक आवश्यकताओं को पूरा करते हुए तथा बच्चों के हित में मामले का निर्णय देने तथा मामलों का निपटान करने में बाल अनुकूल दृष्टिकोण अपनाते हुए तथा अधिनियम के तहत स्थापित विभिन्न संस्थानों के माध्यम से उनके लिए बेहतर पुनर्वास उपलब्ध कराते हुए बच्चों को बेहतर देखभाल तथा संरक्षण प्रदान करना अपेक्षित है। यह नोट करना उल्लेखनीय है कि लोगों द्वारा अनाथ, बेसहारा तथा परित्याग किए गए बच्चों को उनके किसी भी धार्मिक स्तर का होने के बावजूद अपनाए जाने को मान्यता देने के लिए किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000 का अधिनियमन तथा वर्ष 2006 में हुआ इसका संशोधन निःसंदेह ही मंत्रिमंडल का एक महत्वपूर्ण प्रयास है। 2 अप्रैल 2007 बाल श्रम निषेधाज्ञा एवं विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। इस अधिनियम की एक अनुसूची के भागक में दिए गए विशिष्ट पेशों बटा कार्यों में बच्चों को नियोजित करना निषिद्ध है। अधिनियम में बच्चों के कार्य की परिस्थितियाँ दी गई हैं। दो दशमलव चार आठ बंधुआ मजदूरी प्रथा उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर। इस अधिनियम में अग्रिम समझौता, आरोहत या अवरोहत बंधत्व ऋण, बंधुआ मजदूरी बंधुआ मजदूरी प्रथा की परिभाषा दी गई है तथा यथोचित कार्रवाई करने का प्रावधान है। 2 अप्रैल 2009 सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 न्या यह पूरे भारत में लागू है तथा इसे अपर्देशीय क्षेत्राधिकार भी प्राप्त है। इस अधिनियम की धारा सड़सठ किसी भी ऐसी सामग्री जो कामुक हो या कामी हितों को आकर्षित करती हो या उसका प्रभाव ऐसा हो जो उसे पढ़ने, देखने या सुनने वाले को सभी संगत परिस्थितियों में संभवतः भ्रष्ट कर दे या उसके चरित्र को नष्ट कर दे, के इलेक्ट्रॉनिक रूप में प्रकाशन या प्रसारण को दंडनीय मानती है। 2 अप्रैल 2010 मानव अंग प्रतिरोपण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे। इस अधिनियम के दो उद्देश्य निम्नानुसार हैं। उपचारात्मक प्रयोजनों के लिए मानव अंगों को निकालने, उन्हें सहेज कर रखने तथा प्रतिरोपण के लिए विनियम उपलब्ध कराना। मानव अंगों से संबंधित होने वाले व्यापार को रोकना। इस अधिनियम में मानव अंगों को निकालने, उन्हें सहेज कर रखने तथा प्रतिरोपण के कार्य में लिप्त अस्पतालों के विनियमन तथा पंजीकरण का भी प्रावधान है। दो दशमलव चार ग्यारह दांडिक कानून संशोधन अध्यादेश उन्नीस सौ चवालीस। इस अधिनियम में कोई भी अनुसूचित अपराध कारित करने की स्थिति में संपत्ति कुर्क करने का प्रावधान है।
दो। पाँच। न्यायालय के दिशानिर्देश। भारतीय न्यायपालिका भारत में अवैध मानव व्यापार से निपटने में बहुत ही अहम भूमिका निभाती है। भारतीय न्यायालयों ने न जाने कितनी बार अवैध मानव व्यापार की समस्या वाले कई मामलों पर निर्णय दिया है। जहां एक तरफ वर्ष 1990 में विशालजीत बनाम भारत संघ तथा वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में गौरव जैन बनाम भारत संघ मामलों में भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय व्यापारिक यौन शोषण के मुद्दे पर सरकारी कार्रवाई शुरू करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं, वहीं दूसरी ओर न्यायालय की प्रक्रिया के दौरान उसके प्रश्न पूछने के तरीके तथा लंबी एवं थका देने वाली प्रक्रिया के कारण न्यायपालिका पर द्वितीयक उत्पीड़न का आरोप लगता है। यह कानूनी प्रणाली अपराध करने वालों के लिए एक निवारक न होकर पीड़ितों को भयावह प्रतीत होती है। न्यायाधीशों की संवेदनशीलता के आधार पर निर्णय का स्वरूप बदल जाता है। कई बार निर्णय पीड़ित पर दया करता है तो कई बार उसके उत्पीड़न में बढ़ोतरी करता है। जहां तक विदेशी राष्ट्रिकों का संबंध है, भारतीय न्यायालय मुक्त कराई गई लड़कियों को गैरसरकारी संगठनों की मदद से उनके देश जैसे कि नेपाल, बांग्लादेश आदि वापस भेज देते हैं और कई बार उन्हें सरकारी आश्रयों में भेज दिया जाता है। इसके अलावा कोई अन्य सक्रियतावाद या जांच नहीं है। पुलिस या न्यायपालिका द्वारा अवैध व्यापार करने वालों या शुरुआत में ही इन महिलाओं के अधिकारों का उल्लंघन करने वालों के प्रति बहुत कम कार्रवाई की जाती है। अवैध व्यापार संबंधी मामलों में शामिल साक्ष्य संबंधी कार्रवाइयों के संबंध में अवैध व्यापार की गई महिलाएं तथा लड़कियां ही अवैध व्यापार करने वालों के खिलाफ मुख्य गवाह होती हैं। संगठित अपराध संबंधी मामलों में वे अतिसंवेदनशील होती हैं और उनकी जान हमेशा खतरे में होती है। मानव अवैध व्यापार मुद्दे पर चुनिंदा भारतीय मामला कानून। भारत के उच्चतम न्यायालय सहित विभिन्न भारतीय न्यायालयों द्वारा निर्णय सुनाए गए चुनिंदा भारतीय मामला कानूनों की सूची नीचे दी गई है। गौरव जैन बनाम भारत संघ उन्नीस सौ सत्तानवे आठ एस सी सी एक सौ चौदह ए I R उन्नीस सौ सत्तानवे एस सी तीन हजार इक्कीस। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया कि वेश्यावृत्ति करने वाली महिलाओं के बच्चों को भी अपने ऊपर बिना किसी कलंक के सामाजिक जीवन की मुख्य धारा के एक भाग के रूप में अवसरों की समानता, गरिमा, देखभाल, संरक्षण तथा पुनर्वास का अधिकार है।
न्यायालय ने ऐसे बच्चों तथा बाल वेश्याओं के पुनर्वास हेतु एक समिति गठित करने तथा इसकी रजिस्ट्री के कार्यान्वयन तथा आवधिक रिपोर्ट प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। विशाल जीत बनाम भारत संघ एवं अन्य एआईआर उन्नीस सौ नब्बे एस सी एक हजार चार सौ बारह सेक्स वर्कर्स तथा उनके बच्चों के लिए कल्याणकारी एवं पुनर्वास योजनाओं की मॉनिटरिंग एवं मूल्यांकन हेतु यथोचित समितियों का गठन करने के लिए केंद्र सरकार तथा विभिन्न राज्य सरकारों को निर्देश दिए गए। तथापि ऐसे सभी मामलों जिनमें पुलिस कार्मिकों ने अवैध व्यापार करने वालों, दलालों तथा वेश्यालय चलाने वालों की मदद की है, में सीबीआई को राष्ट्रव्यापी जांच करने के निर्देश देना व्यवहार्य नहीं है। रामू बनाम राज्य उन्नीस सौ पंचानवे सी आर एल जे दो हजार पाँच सौ पच्चीस मद्रास। असहाय तथा भोली भाली अवयस्क लड़कियों को वेश्यावृत्ति में घसीटने वाले आरोपी व्यक्ति पर या तो महिलाओं और लड़कियों का अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा पाँच ग के तहत या फिर भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छियासठ के तहत अभियोजन चलाया जा सकता है या दंडित किया जा सकता है। सामान्य खंड अधिनियम की धारा 26 के अनुसार जब कोई कार्य दो या उससे अधिक विधायनों के तहत अपराध माना जाता है तो अपराध करने वाले पर दोनों में से किसी भी विधायन के तहत अभियोजन चलाया जा सकता है और ऐसा अभियोजक के विवेक पर निर्भर करता है। कुमारी संगीता बनाम राज्य एवं अन्य उन्नीस सौ पंचानवे एक सौ एक सी आर एल जे तीन हजार नौ सौ तेईस दिल्ली। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम धारा सत्रह पाँच न्यायाधिकरणों का गठन तथा संरचना सकता है, शब्दों का अर्थ किया जाना चाहिए, समझना चाहिए और मजिस्ट्रेट के लिए यह अनिवार्य होना चाहिए कि वह अधिनियम की धारा सत्रह दो के तहत अपने दायित्वों का निर्वाह करते समय पांच गणमान्य व्यक्तियों के एक पैनल की सहायता ले। प्रेमा देवी तथा प्रेमा चौधराइन बनाम उप्र राज्य उन्नीस सौ सत्तानवे एक सौ तीन सी आर एल जे तीन हजार पाँच सौ बहत्तर अखिल। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम की धारा तीन एवं पाँच के तहत वेश्यालय चलाने तथा अवयस्क लड़कियों को वेश्यावृत्ति करने के लिए बाध्य करने वाली आरोपी महिला को अपराधी परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत या अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा दस के तहत कोई लाभ नहीं दिया जाना चाहिए, चाहे वो जमानत पर बाहर हो और काफी लंबी अवधि तक कारावास में रही हो। सुश्री खुशी हरकिशन मल्होत्रा बनाम महाराष्ट्र राज्य 2006 112 सी आर एल जे शून्य छः एक दो बम्बई। कोई व्यक्ति जो वेश्यावृत्ति के लिए अवैध व्यापार का पीड़ित हो, उसे मजिस्ट्रेट के आदेश पर अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 की धारा 17 में दी गई प्रक्रिया का अनुसरण किए बिना संरक्षित गृह में नहीं रखा जा सकता है। राज्य सरकार ने संरक्षित गृहों की दयनीय परिस्थितियों में तत्काल सुधार तथा तेजी से फैल रहे भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए सख्त दिशानिर्देश दिए। राज्य सरकार ने लंबित मजिस्ट्रेट जांच के कारण संरक्षित गृहों में सड़ रहे कई पीड़ितों की दयनीय अवस्था को सुधारने के लिए अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 की धारा 22 के तहत जल्दी से जल्दी विशेष न्यायालयों का गठन करने का निर्देश दिया। बंधुआ मुक्ति मोर्चा बनाम भारत संघ एवं अन्य उन्नीस सौ चौरासी तीन एस सी सी एक सौ इकसठ केस नोट। आय संविधान बंधुआ मजदूरी भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21, 32, 39, 41, 42, 226 तथा 256 जनहित याचिका जिनके अनुसार कुछ एक कामगार बंधत्व एवं अमानवीय परिस्थितियों में रह रहे हैं। अनुच्छेद 21 शोषण मुक्त मानवीय गरिमा के साथ जीवन व्यतीत करने का अधिकार सुनिश्चित करता है। राज्य का यह संवैधानिक दायित्व है कि वह यह सुनिश्चित करे कि किसी व्यक्ति विशेषतः समाज के कमजोर वर्ग के किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन न हो। कामगारों को मौलिक मानवीय गरिमा सुनिश्चित करने के लिए सामाजिक कल्याण तथा श्रम कानूनों का अनुपालन करने के लिए राज्य बाध्य है। सरकार द्वारा आपत्ति की मौलिक अधिकारों का हनन नहीं हुआ, यह बात सही नहीं। सरकार को ऐसे मामलों में न्यायालय द्वारा की जाने वाली जांच का स्वागत करना चाहिए। जनहित याचिका विधायन विरोधी प्रकृति की नहीं, जनहित याचिका को चुनौती नहीं दी जानी चाहिए क्योंकि इसने समाज के वंचित एवं संवेदनशील वर्गों को मूलभूत आवश्यकताएं उपलब्ध कराने के लिए सरकार को अवसर दिया। टू प्रतिवादी। अनुच्छेद 32 कोई ऐसा व्यक्ति जिसके मौलिक अधिकारों का हनन हुआ हो और जो गरीबी या किसी अन्य अक्षमता के कारण न्यायालय का रुख नहीं कर सकता है, उसकी ओर से जनता के किसी सदस्य को रिट याचिका दायर करने की अनुमति दी जानी चाहिए। अनुच्छेद 32 के तहत न्यायालय विरोधात्मक प्रक्रिया अपनाने के लिए बाध्य नहीं है। उच्चतम न्यायालय के पास मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए हर संभव शक्तियां हैं। उच्चतम न्यायालय अपनी रिट याचिका के प्रयोग से मौलिक अधिकारों के उल्लंघनों की जांच के लिए आयोग नियुक्त कर सकता है।
थ्री उपधारणा बंधुआ मजदूरी प्रथा उन्मूलन अधिनियम 1976 की धारा दो घ तथा बारह, जब किसी मजदूर को बलात् श्रम उपलब्ध कराने के लिए बाध्य किया जाता है तो उसे बंधुआ मजदूर माना जाता है। नियोक्ता अथवा राज्य को इस तरह की उपधारणा का खंडन करना चाहिए। निर्मला रानी बनाम तमिलनाडु राज्य 2003 109 सी आर एल जे। तीन हजार एक सौ आठ मद्रास अवैध व्यापार करने वालों तथा पुलिस के बीच के आपराधिक गठजोड़ का खुलासा करने का प्रयास करने वाली प्रार्थी घृणा, उपेक्षा तथा पुलिस की दुर्भावना ग्रसित जांच का शिकार बनी। उसे बड़ी मात्रा में हर्जाना दिया गया क्योंकि राज्य तथा उसके अंगों ने उसे अनावश्यक मानसिक यातना दी तथा उसके मौलिक अधिकारों का हनन किया। प्रेरणा बनाम महाराष्ट्र राज्य एवं अन्य 2003 दो महाराष्ट्र एलजे 105 वेश्यालयों से मुक्त कराए गए बच्चों को किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000 के तहत देखभाल एवं संरक्षण की आवश्यकता वाले बच्चों के रूप में देखा जाना चाहिए। आरोपी का प्रतिनिधित्व करने वाले वकील को पीड़ित का प्रतिनिधित्व नहीं करना चाहिए। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम तथा किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000 के बीच समानता स्थापित की गई। तथ्य एक, यह बंबई उच्च न्यायालय का निर्णय है। अवयस्क लड़कियों को उनके कानूनी अभिभावक बताने वालों की अभिरक्षा से मुक्त कराने के बाद यह याचिका दर्ज हुई, लेकिन न्यायालय में इसका प्रतिनिधित्व उसी वकील ने किया जो इसी मामले में आरोपी का प्रतिनिधित्व कर रहा था। एक रेड लाइट एरिया में छापामारी तथा मुक्ति ऑपरेशन के बाद कई युवा लड़कियों और बच्चों को मुक्त कराया गया और अपराधियों को गिरफ्तार किया गया। दो कार्रवाइयों में हो रहे विलंब के दौरान 18 वर्ष से कम आयु की लड़कियों को प्रेक्षण गृह में रखा गया। एक वकील ने आवेदन दर्ज किया कि इन बच्चों को इस आधार पर छोड़ दिया जाना चाहिए कि इन्होंने कोई गुनाह नहीं किया है, इसलिए इन्हें बंद नहीं किया जा सकता। यह वकील भी आरोपी का ही वकील था। उसके आवेदन पर बच्चों को रिहा कर दिया गया। तीन वेश्यावृत्ति से मुक्त कराए गए पीड़ितों के लिए कार्य करने वाले प्रेरणा नामक एक गैर सरकारी संगठन ने उच्च न्यायालय में एक याचिका दायर की कि उसे डर है कि इन बच्चों को आरोपी के हवाले कर दिया जाएगा और जहां तक वकील का संबंध था यह स्पष्टतः हितों के विरोध का मामला था। इस पृष्ठभूमि में उच्च न्यायालय ने एक आदेश पारित किया जिसमें निम्नलिखित निर्देश दिए गए।
आय कोई भी मजिस्ट्रेट 18 वर्ष की आयु से कम के व्यक्ति के संबंध में अपनी शक्तियों का प्रयोग नहीं कर सकता है, चाहे वह व्यक्ति कानून का विरोध करने वाला किशोर हो या किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000 की धारा दो, एक तथा दो घ द्वारा परिभाषित देखभाल एवं संरक्षण की आवश्यकता वाला बालक ही क्यों न हो। सबसे पहले मजिस्ट्रेट को 18 वर्ष से कम का प्रतीत होने वाले बटावाली की आयु का लगाना चाहिए। यदि ऐसा व्यक्ति 18 वर्ष से कम आयु का पाया जाता जाती है तो मजिस्ट्रेट द्वारा उसे किशोर न्याय बोर्ड में यदि उसने कानून का उल्लंघन किया है या बाल कल्याण समिति में यदि उस बच्चे को देखभाल और संरक्षण की आवश्यकता है, जैसा भी मामला हो, स्थानांतरित कर देना चाहिए। टू एक मजिस्ट्रेट जिसके सामने अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 के तहत मुक्त किए गए व्यक्तियों को या सार्वजनिक जगह पर धंधा करते हुए पाए गए व्यक्तियों को पेश किया जाता है, को उक्त अधिनियम की धारा सत्रह दो के तहत सबसे पहली बार की गई पेशी के दौरान उनकी उम्र का पता लगवाना चाहिए। यदि ऐसा व्यक्ति 18 से कम आयु का पाया जाए और यदि उसने कानून का उल्लंघन किया है तो उसे किशोर न्याय बोर्ड में स्थानांतरित किया जाना चाहिए, अन्यथा यदि उसे देखभाल और संरक्षण की आवश्यकता है तो उसे बाल कल्याण समिति में स्थानांतरित किया जाना चाहिए। थ्री अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 के तहत वेश्यालय से मुक्त कराए गए किसी किशोर या सार्वजनिक स्थल पर धंधा करते हुए पाए गए किशोर को परिवीक्षा अधिकारी द्वारा एक जांच पूरी करने के बाद ही रिहा किया जा सकता है। फोर उक्त किशोर को केवल उसके माता-पिता अभिभावक की देखभाल और अभिरक्षा में ही सौंपा जा सकता है, बशर्ते कि बाल कल्याण समिति मुक्त कराए गए बच्चे की देखभाल और संरक्षण के लिए उसके माता-पिता अभिभावक को उपयुक्त करार दे। वी यदि माता-पिता बटा अभिभावक मुक्त कराए गए बच्चे की देखभाल और संरक्षण के लिए उपयुक्त नहीं पाए जाते हैं तो मुक्त कराए गए इन बच्चों के पुनर्वास के लिए किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000 में दी गई प्रक्रिया का अनुपालन किया जाएगा। सिक्स कोई भी अधिवक्ता किसी ऐसे किशोर जिसे अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 के तहत मुक्त कराने के बाद या सार्वजनिक स्थल पर धंधा करने पर पकड़े जाने के बाद बाल कल्याण समिति के समक्ष प्रस्तुत किया गया हो की तरफ से बाल कल्याण समिति के समक्ष प्रस्तुत नहीं हो सकता है।
ऐसे किशोर के माता पिता को ही स्वयं ही बाल कल्याण समिति के समक्ष प्रतिवेदन करने या इस प्रयोजन के लिए नियुक्त किए गए किसी अधिवक्ता द्वारा प्रतिवेदन करने की अनुमति है। सेवन किसी दलाल या वेश्यालय चलाने वाले के लिए प्रस्तुत होने वाले वकील पर उसी मामले में अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 के तहत मुक्त कराए गए पीड़ितों के लिए उपस्थित होने पर प्रतिबंध है। अमृता अहलुवालिया बनाम भारत संघ एवं अन्य उन्नीस सौ बानवे अट्ठानवे सी आर एल जे। उन्नीस सौ छह दिल्ली। किशोर न्याय अधिनियम 1986 की धारा दो, एक, उपेक्षित किशोर की परिभाषा, जब कोई माता पिता या अभिभावक किशोर के ऊपर नियंत्रण करने में असफल या अक्षम होता है। किसी माता पिता या अभिभावक के नियंत्रण को असफल या अक्षम कहा जाएगा, यदि उसके द्वारा नियंत्रण करने का तरीका एक स्नेही माता पिता की तरह न हो। यदि माता पिता जानबूझकर या अनजाने में अपने कर्तव्यों का निर्वहन नहीं करते हैं या बच्चे के हित में कार्य नहीं करते हैं और बोर्ड यह निर्णय लेता है कि ऐसे नियंत्रण की संभावना बहुत ही कम है तो उस बच्चे को उपेक्षित किशोर माना जा सकता है। अध्यक्ष, रेलवे बोर्ड एवं अन्य बनाम चंद्रिमा दास एवं अन्य 2002 एस। सी सी चार सौ पैंसठ। भारतीय भूमि पर विदेशी राष्ट्रिकों के अधिकार स्थापित किए, भारत के संविधान के तहत प्रतिनिधिक जवाबदेही के अपकार सिद्धांत को बलात्कार के मामले तक विस्तृत कर दिया। कुछ तथ्य संक्षेप में। एक एक विदेशी राष्ट्रिक के साथ रेलवे परिसर में कुछ व्यक्तियों के एक समूह द्वारा बलात्कार किया गया जिसमें से कुछ रेलवे के कर्मचारी थे। दो कलकत्ता उच्च न्यायालय के एक अधिवक्ता ने पीड़ित के लिए मुआवजे तथा हावड़ा रेलवे स्टेशन पर आपराधिक गतिविधियों तथा असामाजिक तत्वों से छुटकारा पाने के लिए भारत के संविधान के अनुच्छेद 226 के तहत रेलवे एवं पश्चिम बंगाल सरकार के खिलाफ एक रिट याचिका दायर की। तीन उच्च न्यायालय ने पीड़ित को मुआवजे के रूप में 10 लाख रुपये की राशि प्रदान की क्योंकि न्यायालय का यह मत था कि बलात्कार रेलवे के भवन में हुआ था और रेलवे के कर्मचारी उसमें लिप्त थे। चार उच्चतम न्यायालय के समक्ष की गई अपील में रेलवे ने प्रतिवाद किया कि रेलवे किसी ऐसे पीड़ित को मुआवजा देने के लिए बाध्य नहीं है जो भारतीय राष्ट्रिक नहीं है।
यह जिरह भी की गई कि रेलवे से संबंधित कुछ व्यक्तियों द्वारा किए गए अपराध के कारण रेलवे या भारत संघ उस अपराध के पीड़ित को मुआवजा देने के लिए बाध्य क्यों हो। इसके अलावा यह उन व्यक्तियों द्वारा व्यक्तिगत रूप से किया गया अपराध है, उन पर मुकदमा चलाया जाना चाहिए और यदि वे दोषी पाए जाते हैं, उन्हें सजा दी जानी चाहिए। यह भी कहा गया कि पीड़ित के साथ हुए अपराध का उपचार निजी प्रक्षेत्र में है, न कि लोक कानून में, और इसलिए संविधान के अनुच्छेद 226 के तहत की गई कार्रवाई में उच्च न्यायालय द्वारा कोई मुआवजा नहीं दिया गया और वह भी एक ऐसे अधिवक्ता के कहने पर किसी भी तरह से पीड़ित से न तो संबंधित था और न ही उसके संपर्क में था। निर्णय आए यह तर्क कि पीड़ित एक विदेशी था और इसलिए लोक कानून के तहत उसे कोई राहत प्रदान नहीं की जा सकती थी क्योंकि संविधान के तहत उपलब्ध किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन नहीं हुआ था, दो कारणों से अपर्याप्त था। पहला, संवैधानिक प्रावधानों के आधार पर घरेलू न्यायशास्त्र और दूसरा, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा 1948 के आधार पर मानव अधिकार न्यायशास्त्र। टू पीड़ित जो इस देश का नागरिक नहीं था, उसे अन्य किसी बात के होते हुए भी जीवन के अधिकार का संवैधानिक अधिकार तो प्राप्त था। वह गरिमापूर्ण व्यवहार की हकदार थी और संविधान के अनुच्छेद 21 द्वारा गारंटी दी गई व्यक्तिगत सुरक्षा की हकदार थी। किसी अन्य देश का नागरिक होने के कारण उसके साथ दुर्व्यवहार नहीं किया जा सकता था और न ही वो उन सरकारी कर्मचारियों के हाथों शारीरिक हिंसा का शिकार होने की हकदार थी जिन्होंने उसके शील को भंग किया। इसलिए अनुच्छेद 21 के तहत उसे प्राप्त अधिकार का उल्लंघन हुआ था। थ्री परिणामस्वरूप उसे मुआवजा देना राज्य के लिए संवैधानिक बाध्यता बन गया था। उच्च न्यायालय द्वारा पारित निर्णय जिसमें उसे मुआवजा देने के लिए कहा गया था, किसी प्रकार से दुर्बल नहीं हुआ। फोर भारत संघ के कर्मचारी जिन्हें रेलवे चलाने और रेलवे स्टेशन सहित इसकी स्थापनाओं का प्रबंध करने के लिए नियुक्त किया गया सरकारी तंत्र के आवश्यक घटक हैं। यदि इनमें से कोई भी कर्मचारी अपकार करता है तो संघ सरकार को कुछ विधिक अपेक्षताओं की संतुष्टि करनी होगी और उन कर्मचारियों द्वारा किए गए गलत कार्यों के लिए स्थानापन्न रूप से उत्तरदायी बनना होगा। पंजाब राज्य बनाम गुरमीत सिंह एवं अन्य उन्नीस सौ छियानवे दो एस सी सी तीन सौ चौरासी।
बलात्कार के मामलों में इन कैमरा विचारण को स्थापित किया। इस बात को मान्यता प्रदान की कि बलात्कार के अपराध के सामाजिक संदर्भ में और जिस अपराध के परिणामस्वरूप पीड़ित को ऐसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है, को देखते हुए अभियोजन के मामले के लिए एफ आई आर कराने में हुई देरी कोई बहुत महत्वपूर्ण बात नहीं है। संक्षेप में तथ्य। आय शिकायतकर्ता 16 साल की एक युवा लड़की जिसका अपहरण किया गया था और आरोपी द्वारा बार बार सामूहिक बलात्कार किया गया था, ने अपनी मां को सारे तथ्य बताए। टू चिकित्सा जांच में उजागर हुआ है कि शिकायतकर्ता के साथ बलात्कार होने की संभावना काफी अधिक है, तथापि यह भी संभव है कि वह संभोग की अभ्यस्त है। अभियुक्त तथा पुलिस इस दावे को प्रस्तुत करने लगे कि शिकायतकर्ता ने अपनी मर्जी से यौन संबंध बनाए थे। विचारण न्यायालय ने इस तर्क को स्वीकार किया और शिकायतकर्ता की स्वच्छंद संभोगी प्रवृत्ति और इस बात को ध्यान में रखते हुए कि तथाकथित अपराध की वह इकलौती गवाह है, अभियुक्त को रिहा कर दिया। निर्णय आय यह ऐसा मामला है जिसमें उच्चतम न्यायालय ने रिहाई को दरकिनार करते हुए अभियुक्त को दोषी ठहराया और निर्देश दिया कि इस तरह के मामलों की इन कैमरा सुनवाई अनिवार्य की जाए। इस बात पर भी जोर दिया गया कि जहां तक संभव हो सके सुनवाई किसी महिला न्यायाधीश द्वारा की जानी चाहिए। टू बचाव पक्ष द्वारा शिकायतकर्ता के साथ किए गए व्यवहार के संबंध में न्यायालय ने विशेष निर्देश दिया कि जिरह के दौरान न्यायालयों को मूक दर्शक बनकर नहीं रहना चाहिए, बल्कि यह सुनिश्चित करना चाहिए कि जिरह के दौरान अपराध के पीड़ित को लज्जा या प्रताड़ना का सामना न करना पड़े। थ्री न्यायालय रिपोर्टिंग में विलंब के मुद्दे से निपटन के लिए शिकायतकर्ता के सामाजिक संदर्भ को ध्यान में रखने के लिए बहुत सावधान नजर आया। न्यायालय ने कहा है, न्यायालय इस बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकता कि यौन अपराधों के संबंध में एफ आई आर दर्ज कराने में विभिन्न कारणों से विलंब हो सकता है, विशेषतः पीड़िता या उसके परिवार के सदस्यों की पुलिस के पास जाकर शिकायत करने से हिचकिचाहट, जो पीड़िता तथा उसके परिवार के सम्मान को ठेस पहुंचा सकती है। पीड़िता का यह व्यवहार स्वाभाविक है। विचारण न्यायालय ने इस बात को नज़रअंदाज किया कि भारत जैसे परंपरागत एवं रूढ़िगत समाज में यह देखते हुए कि समाज उसे गलत निगाह से देखेगा और वह समाज से बहिष्कृत हो सकती है, इस बात को स्वीकार करना कि उसके चरित्र से संबंधित कोई घटना घटी है, बहुत की हिचकिचाहट भरी बात है। इन परिस्थितियों के तहत जांच केंद्र में अपने अध्यापकों या मित्रों को सूचित न करना उसकी विश्वसनीयता को कम नहीं करता है।
फोर न्यायालय ने निचली न्यायपालिका को सुझाव दिया कि यदि पीड़िता यौन संबंधों की अभ्यस्त है तो भी न्यायालय उसे अनैतिक या खराब चरित्र का नहीं कह सकता है। समस्या बहुमुखी है तथा इसके अनुसार ही हमें बहुआयामी समाधान चाहिए। अकादमी अनुसंधानों विशेषतः विधिक अनुसंधानों के अभाव में विधिक सुधारों की गति काफी धीमी रही है। विशाखा एवं अन्य बनाम राजस्थान राज्य एवं अन्य उन्नीस सौ सत्तानवे छः एस सी सी दो सौ इकतालीस। उद्धरण एक। इससे पहले कि हम इस क्षेत्र में संगत अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों तथा उन तरीकों का हवाला दें जिसका प्रयोग उन्होंने न्यायिक व्याख्या एवं अनुपालन में किया है, हम संविधान के कुछ अन्य प्रावधानों की ओर ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं जो हमें इस प्रकार के प्रयोग की अनुमति देते हैं। यह प्रावधान निम्नानुसार हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में प्रावधान है। अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा में अभिवृद्धि। राज्य संगठित लोगों के एक दूसरे से व्यवहारों में अंतर्राष्ट्रीय विधि और संधिबाध्यताओं के प्रति आदर बढ़ाने का प्रयास करेगा और भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन में प्रावधान है। अंतर्राष्ट्रीय करारों को प्रभावी करने के लिए विधान एक इस अध्याय के पूर्वगामी उपबंधों में किसी बात के होते हुए भी संसद को किसी अन्य देश या देशों के साथ की गई किसी संधि, करार या अभिसमय अथवा किसी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, संगम या अन्य निकाय में किए गए किसी विनिश्चय के कार्यान्वयन के लिए भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए कोई विधि बनाने की शक्ति है। सातवीं अनुसूची। सूची एक, संघ सूची। चौदह। विदेशों से संधि और करार करना और विदेशों से की गई संधियों, करारों और अभिसमयों का कार्यान्वयन। दो सभी कार्यस्थलों पर कार्यरत महिलाओं के प्रति होने वाले यौन उत्पीड़न की समस्या को रोकने हेतु प्रभावी उपाय इजाद करने के लिए इस क्षेत्र में घरेलू कानूनों के अभाव में संविधान के अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, उन्नीस, एक, ज तथा इक्कीस में निहित लिंग समानता, मानवीय गरिमा के साथ कार्य करने का अधिकार की गारंटी की व्याख्या तथा यौन उत्पीड़न के प्रति सुरक्षोपाय के प्रयोजन से अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों तथा कानूनों के विषय काफी महत्वपूर्ण हैं। कोई भी अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय जो मौलिक अधिकारों के विरुद्ध नहीं है और इनमें निहित विचारधारा के प्रतिकूल है, उसे भी संवैधानिक गारंटी के संवर्धन हेतु इसके आशय एवं विषय के विस्तार हेतु इन प्रावधानों के साथ पढ़ा जाना चाहिए। अनुच्छेद इक्यावन ग तथा संसद की समर्थकारी शक्तियों तथा भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची की सातवीं सूची की प्रविष्टि सन।
चौदह के साथ पठित अनुच्छेद दो सौ तिरपन में अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों का कार्यान्वयन करने हेतु कानून बनाना अंतर्निहित है। इसलिए संघ की कार्यकारी शक्तियाँ तब तक उपलब्ध हैं जब तक कि संसद इस समस्या को समाप्त करने के लिए आवश्यक उपाय उपलब्ध कराने हेतु विधायन लागू नहीं करती। तीन वर्तमान परिदृश्य में महिलाओं के प्रति हर प्रकार के भेदभाव के उन्मूलन संबंधी अभिसमय के कुछ संगत प्रावधान निम्नानुसार हैं। क अनुच्छेद ग्यारह। एक पक्षकार राष्ट्र पुरुष और महिला को समानता के आधार पर समान अधिकार, विशेषतः क सभी मनुष्यों के हस्तांतरणीय अधिकार के रूप में काम करने का अधिकार, च प्रजनन के अधिकार सुरक्षित रखते हुए स्वास्थ्य की सुरक्षा तथा सुरक्षित कार्य परिस्थितियों में कार्य के अधिकार को सुनिश्चित करते हुए रोजगार के क्षेत्र में महिलाओं के प्रति होने वाले भेदभाव को समाप्त करने के लिए हर संभव उपाय करेंगे। ख अनुच्छेद चौबीस। पक्षकार राष्ट्र वर्तमान अभिसमय में स्वीकृत अधिकारों की वास्तविक अनुभूति को प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर लक्षित सभी आवश्यक उपायों को अपनाएँगे। चार भारत के संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों का अर्थ तथा विषय यौन उत्पीड़न। दो छह सारांश या शोषण उन्मूलन सहित लिंग समानता के सभी पहलुओं को शामिल करने के लिए पर्याप्त है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता हमारी संवैधानिक योजना का एक महत्वपूर्ण भाग है। इस क्षेत्र में घरेलू कानून के अधिनियमित न होने की स्थिति में अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों तथा कानूनों को इसके अनुरूप तभी मानना चाहिए जब इन दोनों में कोई विरोधाभास न हो। अब यह न्यायिक निर्माण का स्वीकार्य नियम हो गया है कि अगर घरेलू कानून तथा अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों एवं कानूनों में कोई विरोधाभास नहीं है और घरेलू कानूनों का अभाव है तो घरेलू कानूनों की व्याख्या करने में अंतर्राष्ट्रीय अभिसमयों एवं कानूनों को भी शामिल किया जाना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया के उच्च न्यायालय ने Minister for Immigration and Ethnic Affairs बनाम टिहो 128 ऑस्ट्रेलिया एल आर तीन सौ तिरपन मामले में विरोधाभासी विधायी प्रावधान के अभाव में यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया के संविधान में बिल ऑफ राइट्स की अनुपस्थिति में भी इसके अनुपालन की तर्कसंगत अपेक्षा की अवधारणा को मान्यता दी। भारत में मानवों के अवैध व्यापार से निपटने के लिए संसद के साथ साथ राज्य विधानमंडलों द्वारा अधिनियमित कानूनों का एक व्यापक ढांचा है। तथापि यह बहुत ही रोचक तथ्य है कि किसी भी संघीय विधायन में अवैध मानव व्यापार की परिभाषा नहीं दी गई है। ऐसा अक्सर देखा गया है कि कम आत्मविश्वास तथा आत्मनियंत्रण की कमी वाले लोग विशेष रूप से अवैध व्यापार के प्रति संवेदनशील होते हैं।
अधिकांश रिपोर्टों में कहा गया है कि अवैध व्यापार किए गए लोगों का एक बहुत बड़ा भाग कम आय वाले समूह से संबंध रखता है। भारत के संविधान का अनुच्छेद 23 मानवों के अवैध व्यापार तथा बलात् मजदूरी को प्रतिबंधित करता है। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 शुरुआत में महिला एवं लड़की अनैतिक व्यापार उन्मूलन अधिनियम 1956 फीट के नाम से अधिनियमित हुआ। यह अधिनियम भारत में मनुष्यों के अवैध व्यापार की रोकथाम तथा समाघात के लिए मुख्य विधायी तंत्र था। इस अधिनियम का मुख्य उद्देश्य जीविका के रूप में वेश्यावृत्ति के लिए महिलाओं और लड़कियों के अवैध व्यापार का प्रतिषेध करना है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पाठ के साथ।